नमस्कार मैं संतोष कुमार गुपता आज धोरीपुल से लैव आप लोग के बीच आया हूँ और आप सभी हमारे साथ जूर जाएए और इस वीडियो को सभी लोग सेयर करें यहां का जो हालात है काफी खराप हो गया है यह NH-227 जो सरक है जो इंडो नेपाल बॉडर जैनगर से लदनिया लोखा खुटोना का मुख्य सरक है अभी मैं धोरीपुल से लैव हूँ करीब पांच फिट यह सरक उचा हुआ है पाहले से पांच फिट जो है उचा किया गया है अभी का जो हालात है जो सरक के दोनों छोर जो है करीब डेर फिट पानी जो है सिर्फ नीचे है अगर यह सरक नहीं बना रहता तो पानी सरक पर चड़ गया रहता सरक का उचाई ज़्यादा होने के कारण पानी जो है इस अभी तक चड़ पाया है और यह धोरीपुल के बारे में आप सभी लोग जानते ही हैं किस परकार से यहाँ पर पहले नौ चलता था बाड के समय काफी समस्या यहाँ पर हुआ करता था जैन अगर जाने के लिए 40 से 50 किलोमेटर का दूरी तै करना परता था और काफी परिशानी का सामना करना पर रहा था हमारे मचवारे भाई सब जो है हमारे मचवारे भाई सब जो है यहाँ पर मचली बड़े बड़े मचली पकर रहे हैं और जब कभी भी बाड का मौसम जो आता है तो यह सब दिरिश्य काफी देखने को मिलता है चारो बगल जलमगन यहाँ पर हो गया है अब एक दो दिन अगर तेज बारिश अगर हो जाता है तो यहाँ NH 227 जो पदमा जोगिया के बीच यहाँ धोरी पूल है धोरी पूल तो काफी उंचा बना हुआ है धोरी पूल के बाद जो पदमा जाने का जो रास्ता है वहाँ पर एक छोटा पूलिया डाइवर्शन है मैं आपको यहाँ से जूम करके दिखा रहा हूँ वहाँ पर पानी चड़ जाएगा धोरी पूल के पास काफी उंचाई है उसके बाद थोरा स्रोपिंग बना हुआ है और आगे एक पूलिया है वहाँ पर पानी चड़ जाएगा यहाँ पर काफी उंचाई है धोरी पूल के बना हुआ है और पानी काफी उफान पर जैनगर के कमला नदी होग आरन जो है लैब बीच्विच में रुप जा रहा है अब धीरे धीरे हम आ रहे हैं आप लोग को यहाँ पर दिखाते हैं जो हमारे भाई लोग देखें किस परकार से जो है लगे हुए हैं मेनत कर रहे हैं इस पर बाड आएगा क्या आप देखिए चाचा जी हमारे भूजी तो निवास्ती जो है यहाँ पर आनंद ले रहे हैं पानी काफी तो चाचा तेज हो गया है देख रहे हैं पानी बहुत आने वाला है जबकि यह जो जहां पर हम अभी खड़े हैं करीब करीब दस से बारा पंदरा फिट करीब करीब यह उंचा जो है पहले से हुआ है पहले का जो सरक था उससे पंदरा फिट उचा हुआ है और इसके आगे फोरा स्लोपिंग है और यहाँ पर धीरे धीरे जो है पानी का जलस्तर काफी बढ़ गया है यह सरक जैनगर से लजन्या लोखा जो पद्मा होके जाता है यह सरक है अब देखिए जो हम करीब पहुँच गए हैं वहाँ से धोरी पुल से आप लोग के लिए पानी का जलस्तर दिखाने के लिए जो है पैदल चलकर जो है इसे लाइब से आप लोग को साजा कर रहे हैं अब देखिए यहाँ पर इससे आगे जो स्लोपिंग है जहाँ पर गारी को साफ किया जा रहा है एक से डेर फिट या दो फिट होगा कड़ीब कड़ीब बचा हुआ हाँ भाई साब आज ही का यह लाइब चल रहा है भी धोरी पूल से और मेरे साथ जितने भी जुरे हुए हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी इस वीडियो को सेर करें जो भी लोग जो गउं से बाहर हैं अपने गउं से जुर पाएंगे अब देखे कितना पानी नजिक आ गया है हमारे ग्रामीन यहाँ पर अनन्द ले रहे हैं गाउं गारी जो है फिरी में साफ कर रहे हैं यह देखिए यहालत है हमारे गाउं के पास जो धोरी पुल के बाद जो यह जगा है करीब करीब पांच फीट छे फीट करीब कर सकते हैं जो यह रोड उपर बना था अगर यह सरक नहीं बना रहता तो आज हम बाड में जो है यहाँ पर घिर गे रहते हैं अब देखिए कितना पानी जो है उफान पर है जैनगर के कमला नदी उफान पर होने के कारण कई गाउं में बाड का पानी घूस गया है कई जगा यह तायात सुबिधा जो है बंध हो गया है काफी पानी जो है तेजी से बढ़ रहा है और अगर एक दो दिन बरसात हुआ तो यह एनेच दो सत्ता ही जो है आगर पूंत यहां पर बंध हो जाएगा और यहां जो सरक जो बना हुआ है इसको भी काफी नुखसान होने वाला है क्योंकि यहां पर कटाओ होगा मिठी का जहां जहां पर साइड में जो उनकी सपोर्ट में दिया गया है वहां तो खैर कोई दिकत नहीं होगा मगर अभी भी कुछ-कुछ जगा पर जो है कुछ काम बाकी है अब हम सीधे चल रहे हैं धोरी पूल के पास दुबारा